Hello everyone, welcome back to my YouTube channel once again. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं clobeta gm cream के बारे में, कब और कैसे इस्तेमाल करते हैं। पूरी जानकारी इस वीडियो में दी गई है, वीडियो के लास्ट तक बने रहें ताकि आप इसका लाभ उठा सकें। तो ये various kinds of skin infection को दूर करने के लिए इस हम लोग क्रीम का इस्तेमाल करते हैं। आप इसको इजीली किसी भी मेडिकल स्टोर पे जा कर के परचेज़ कर सकते हैं। देखिए, इसमें पांच तरीके का सॉल्ट पाया जाता है। सबसे पहले जो सॉल्ट पाया जाता है जो कि एस्ट्रॉयड है, क्लोबेटासोल। क्लोबेटासोल का क्या काम होता है, जो भी स्किन पे redness है, itching सेंसेशन है और बात करते हैं swelling है, इन तीनों चीज़ को क्या करता है, रिड्यूस करने का काम करता है। इन तीनों चीज़ को क्या कर देता है, ख़त्म कर देता है। itching सेंसेशन है, redness है, swelling है, ये स्टेरॉयड है जो क्लोबेटासोल, ये क्या करता है, इसको कम करने का काम करता है। नियोमाइसिन क्या है, एंटीबायोटिक है जो कि जितने भी बैक्टीरियाज के द्वारा किए गए इन्फेक्शन को क्या करता है, कम कर देता है। और इसमें जो माइकोनाजोल है ना, ये क्या है, एंटी फंगल है जो कि जितने भी फंगल इन्फेक्शन को कॉज करता है उसको क्या करता है, कम करने का काम करता है। और यहाँ पर जिंक ऑक्साइड और बोरेक्स क्या है, इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स है जो कि आपके स्किन को रिक्वायर्ड होता है। क्लियर है? ये पांचों सॉल्ट का अलग अलग काम है जो कि आपको हमने बता दिया। और हमने देखिए, चलिए देख लेते हैं, ये लेबोरेट फार्मास्यूटिकल इंडिया कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। इसमें पांच तरीके का सॉल्ट है और सबका कंपोजिशन लिखा हुआ है कि कितने कितने अमाउंट में इसमें लिया गया है, जैसा कि हमने डिस्कस किया अभी। क्लियर है? ये पांचों सॉल्ट का अपना अपना अलग अलग काम है। ये स्किन के इन्फेक्शन को कम करने के लिए किया जाता है। अब हम बात करते हैं इसका बेनिफिट्स, फ़ायदा क्या क्या है। जैसे कि आपका स्किन के इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए किया जाता है। क्लियर है? जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि आपके खुली आंखों से नहीं दिख पाते हैं, जैसे कि बैक्टीरिया, फंगई, इसके द्वारा किए गए इन्फेक्शन को ये ट्रीट करने का काम करता है। इसको क्या करता है, मार देता है। किसको, बैक्टीरिया को और फंजाई को, और उसके इन्फेक्शन को क्या कर देता है, रोक देता है। क्लियर है? समझ में आया? और आपको राहत मिलता है, यानी कि रिलीफ ही मिलता है। जो सिम्टम्स होते हैं उससे क्या मिलता है, आपको राहत मिलता है। क्लियर है? ये क्या करता है कि जैसे कि हमने आपको बताया स्टेरॉइड, स्टेरॉइड क्या क्या काम होता है कि वो क्या करता है, ब्लॉक कर देता है केमिकल्स को जो कि रिलीज होते हैं और जिसके वजह से itching, redness और swelling होता था, उसको सिम्टम्स को कम कर देता है। क्लियर है? तो ये जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि it also block the release of the chemical that cause the symptoms such as itching, redness and the swelling. Clear है? आगे देखिए क्या लिखा हुआ है, इसीलिए आपको इस दवा का इस्तेमाल करने के बाद से इन्फ्लामेशन में कमी में देखने को महसूस होती है। क्लियर है? आगे देखिए, कई बार क्या होता है कि आपको रेगुलर यूज़ करने से इसका सिम्टम्स जो है डिसअपियर होता है, लेकिन आपको इसको बंद नहीं करना है। आपको लंबे समय तक इसको doctor क्या करते हैं, प्रिस्क्राइब करते हैं ताकि आपका जो सिम्टम्स था वो दोबारा से कम बैक ना हो जाए, यानी वापस से ना आ जाए। क्लियर है? ये डिपेंड करता है कि आपका इन्फेक्शन किस तरीके का था। इसको ठीक करने में बहुत हफ्तों तक का समय लग सकता है, बहुत सारे हफ्ता भी लग सकता है। क्लियर है? अब देखिए, इसको आपको उस समय भी इस्तेमाल करना है जबकि आपकी बीमारी पूरे तरीके से क्योर हो चुकी है। समझ में आ रहा है ना? और इसको बार बार लगाते रहना है रेंडमली, ताकि आप उस सिम्टम से बचे रहें जो पहले आपको इन्फेक्शन था वो दोबारा से वापस से ना हो। क्लियर है? आगे देखिए, समझते हैं इस बात को। क्लोबेटा जीएम का साइड इफ़ेक्ट। इसके साइड इफ़ेक्ट के लिए कोई स्पेशल अटेंशन देने की ज़रूरत नहीं है। इसका बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट जो है कि क्या हो जाते हैं, आगे चल के क्या हो जाते हैं, डिसअपियर हो जाते हैं, यानी गायब हो जाते हैं। इसका कॉमन साइड इफ़ेक्ट क्या क्या है वो चीज़ को हम लोग समझ लेते हैं। आपका स्किन क्या हो जाएगा, पतला हो जाएगा। आपका स्किन के अंदर burning sensation, इरिटेशन, खुजली और redness वगैरह देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आपका स्किन क्या हो जाएगा, dryness, यानी कि सूखा पड़ जाएगा। क्लियर है? तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। Thank you for watching. फिर मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।